Hello everyone, welcome to agriculture Adda247। Agriculture Adda247 पर मैं डॉक्टर मीनाक्षी राठी आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो very very good afternoon Bindresh, Shubham, Govind, Pragya, Ashok and Mohit, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो छुट्टी नहीं है आज, ईद कल है, है ना, आज नहीं है, तो बिल्कुल छुट्टी भी जो है कल ही होने वाली है, बट आप लोगों की छुट्टी फिर भी नहीं है, हम भी आएंगे, आप लोगों को भी आना है, बैठ के पढ़ना है। त्यौहार मनाना बहुत अच्छी बात होती है और मनाने भी चाहिए, लेकिन पढ़ाई जो है वो नहीं रुकनी चाहिए। Consistency is the key to the success. तो आप मेरे पीछे देख रहे हैं 80% ऑफ जो है आपके सभी बैचेस पर लाइव है। So if you want to enroll in the batches you can enroll right now. Y448A code का इस्तेमाल कर सकते हैं और एनरोल कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो भी बच्चे हमारे साथ फर्स्ट टाइम जुड़ रहे हैं और अड्डा 24/7 की इस एप्लीकेशन के बारे में नहीं जानते, तो ये बहुत ही यूज़फुल एप्लीकेशन है। इसमें आपको subject wise quiz, power capsule, job alerts, बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं जो आपके किसी भी एग्जाम के लिए बूस्ट करने में बहुत हेल्प करने वाले हैं। साथ ही साथ जो भी आपके पेड बैचेस हैं उनमें एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपको मिलता है एप्लीकेशन पर। तो जहां आप नॉर्मली वेबसाइट पर 80% का डिस्काउंट देखते हैं, एप्लीकेशन पर वो डिस्काउंट जो है 81% को हो जाता है। Just you have to do code लगा करके आपको यूज़ कॉइन्स करना है और वहाँ पर जो है आपका डिस्काउंट एक्टिवेट हो जाएगा। जी very very good afternoon Shivam and welcome to this session. If you are new to the channel, agriculture adda247 को सब्सक्राइब जरूर करें and press the bell icon ताकि सारी क्लासेस की नोटिफिकेशंस जो है आपको मिलती रहें। This is a channel which is providing you from 9 AM to 9 PM सारी एग्रीकल्चरल क्लासेस जो है आपको मिलती हैं। तो आप किसी भी एग्रीकल्चरल एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, this channel is very very helpful for you. Do subscribe this channel and press the bell icon. चलिए अब हम चलते हैं आज लैपिडोप्टेरा ऑर्डर पर। तो तितली को उड़ते हुए देखकर समझ आ गया होगा कि आज हम जो है लैपिडोप्टेरा ऑर्डर पढ़ने वाले हैं। एज I told you कि हम सिर्फ वो ऑर्डर्स या वो फैमिलीज पढ़ेंगे जिनमें एग्रीकल्चरल इंपॉर्टेंट इंसेक्ट्स जो हैं, पेस्ट जो हैं वो आते हैं। तो आज भी हम जो है लैपिडोप्टेरा ऑर्डर में आपकी मेजरली 3 क्लासेस पढ़ेंगे जिसमें ज़्यादातर इंपॉर्टेंट पेस्ट जो हैं लैपिडोप्टेरा ऑर्डर से वो लैपिडोप्टेरा ऑर्डर में बिलोंग करते हैं और किस किस फैमिली से बिलोंग करते हैं। तो these classification classes are very very helpful. I know classification से सारे बच्चे भागते रहते हैं, बट uh, बहुत ही प्रिसाइज क्लासिफिकेशन मैं आप लोगों के लेके आ रही हूँ जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है, सिर्फ उतने ही क्लासिफिकेशन हम यहाँ पर कवर करेंगे।
सो द लैपिडोप्टेरा, लैपिडो का मतलब होता है स्केल्स और टेरेंस का मतलब होता है विंग्स, यानी कि इनके स्केली विंग्स होते हैं। जो इसके ऊपर आपको बटरफ्लाई के ऊपर कलरफुल कलरफुल इसके पंख दिखाई देते हैं। जी Shivam, very very good afternoon. ये जो है बटरफ्लाई के स्केल्स होते हैं जो कलरफुल होते हैं, जो इसके पंखों को कलरफुल बनाते हैं, ठीक है। माउथ पार्ट अब सभी को पता है, बटरफ्लाई का जो माउथ पार्ट होता है वो सिफोनिंग टाइप माउथ पार्ट होता है। Siphoning type of mouth part में इसका एक लॉन्ग प्रोबोस्किस होता है जो कि एक ट्यूब की तरह काम करता है। जैसे कि ये इंसेक्ट का हेड है, इस हेड के नीचे इसको एक गोल गोल फोल्ड करके इस तरीके से रखता है, है ना। और जब इसको ज़रूरत पड़ती है फ्लावर से नेक्टर्स लेने की, जूस सक करने की, तो ये क्या करेगा, इसको जो ये पाइपलाइन सिस्टम है इसको स्ट्रेट कर देगा और फ्लावर में इंसर्ट करेगा और जूस पिएगा, ठीक है। सो ये siphoning type of mouth part होता है। Mouth part is very very important from your exam point of view. Scaly wings, जैसा कि मैंने आपको बताया इसके विंग्स जो है स्केली होंगे। And most of the larval stages are of phytophagous in nature. Phytophagous, phyto means plants and phagous means eating. तो यानी कि इसके लार्वल स्टेज जो है वो प्लांट्स पर फीड करती है, प्लांट्स को खाती है। जो ये एडल्ट फीमेल, एडल्ट तितली जो आप देखते हैं, ये सिर्फ पराग लेती है, ये सिर्फ फ्लावर्स पर विजिट करती है, ये आपके क्रॉप को कोई नुकसान नहीं करती। जी Ashish, very very good afternoon. नुकसान करते हैं इनके बच्चे, बच्चे क्योंकि शैतान होते हैं, तो इसके निम्फल स्टेज जो है या लार्वल स्टेज जो है वो नुकसान करती है। और इसके लार्वे को हम क्या कहते हैं, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताओ, जानबूझ के मैंने यहाँ पर नहीं लिखा। इनके लार्वे को क्या कहते हैं जल्दी से बताइए, बटरफ्लाई के लार्वे को क्या कहते हैं? आंसर्स आ जाने चाहिए भाई फटाफट, है ना। मोहित पटेल आइए आ रही, चलिए। एंड uh, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ज़्यादातर इनकी लार्वल स्टेज जो है वही अटैक करती है आपकी क्रॉप पर, वही नुकसान करती है आपकी क्रॉप पर, पर एक तितली ऐसी है जो आपकी क्रॉप पर नुकसान कर सकती है। बिल्कुल मधु ने सही आंसर दिया है। तो तितली के जो बच्चे होते हैं यानी कि जो इनकी लार्वे होते हैं, इनको हम कैटरपिलर्स बोलते हैं। वेरी वेरी गुड इवनिंग पाल, मैं हमेशा इसको पालक रीड कर देती हूँ यार, बुरा मत मानिएगा पलक, है ना, वो फ्लो में निकल जाता है, ठीक है। So it is Palak. Adults are harmless except fruit sucking moth. Fruit sucking moth जो है वो एडल्ट होकर भी आपके फ्रूट पर नुकसान कर देती है, और कोई ऐसी तितली नहीं है जो एडल्ट होकर आपके क्रॉप पर नुकसान करे, लेकिन फ्रूट सकिंग मोथ ऐसी तितली है जो एडल्ट होकर भी आपके फ्रूट्स पर अटैक करती है। जैसे कि जो भी आपके अनार में ये पाई जाती है फ्रूट सकिंग मोथ, है ना, तो ये बहुत ही डैमेज कर देगी, यानी कि फ्रूट्स को इसके डैमेज से बचाने के लिए कवर करना पड़ता है, बैग करना पड़ता है, ताकि उनसे जो है फ्रूट जूस ना चूसे। अगर फ्रूट से जूस चूस लिया गया, फ्रूट से जूस निकाल लिया गया, तो ऑफकोर्स फ्रूट जो है ड्राई होगा और उसमें जूस कंटेंट इतना अच्छा नहीं होगा, उसकी क्वालिटी जो है वो आ, कम हो जाएगी। तो इसके लिए जो है ये काफ़ी नुकसानदेह होता है, क्योंकि फार्मर को उसका कम प्राइस मिलेगा, है ना। तो ये फ्रूट सकिंग मोथ ही ऐसी जो है मोथ है या कहेंगे लैपिडोप्टेरन इंसेक्ट है जो एडल्ट स्टेज में हमारी क्रॉप पर फीड कर सकता है। चलिए नाउ आपके लैपिडोप्टेरा ऑर्डर में एक फैमिली आती है जिसे कहते हैं नॉक्टुइडी फैमिली। नॉक्टुइडी फैमिली जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट फैमिली है from agricultural point of view. Noctuidae moth, army worm आपने सुना होगा, आर्मी वॉर्म है ना, it is a very very polyphagous pest. ये बहुत ही पॉलीफेगस पेस्ट है cut worm and army worm, यानी कि बहुत सारी क्रॉप्स पर फीड करते हैं। ऐसे जो भी आपके इंसेक्ट्स होते हैं जो एक से ज़्यादा क्रॉप पर फीड करते हैं उन्हें पॉलीफेगस कहते हैं। आप इनको ग्राम्स में भी देखते हैं, आप इनको सीरियल्स में भी देखते हैं, है ना, आप इनको और पल्सेस में भी देखते हैं, मतलब बहुत जगह पर बहुत सारी क्रॉप्स में ये फीड करती हैं, फ्रूट्स में भी इवन आते हैं। तो ये आर्मी वॉर्म या कट वॉर्म जो है ये पॉलीफेगस पेस्ट है, बहुत ज़्यादा नुकसान आपकी क्रॉप में करता है ये, जहाँ भी होता है बहुत ग्रिगेरियसली फीड करता है और क्रॉप को जो है खाता है, है ना। This is the largest family of the order. ये लैपिडोप्टेरा ऑर्डर की सबसे बड़ी फैमिली है नॉक्टुइडी फैमिली, और they are attracted to light. देखो नॉक्टुइडी, तो नॉक्टुइडी फैमिली जो है ये नॉक्टर्नल इंसेक्ट है। नॉक्टर्नल क्या होता है? नॉक्टर्नल होता है जो रात को यानी कि नाइट टाइम में एक्टिव रहते हैं, निशाचर कहते हैं इनको हिंदी में हम, ठीक है। तो निशाचर भी एन से शुरू होता है, नॉक्टर्नल भी एन से शुरू होता है। तो ये नॉक्टर्नल इंसेक्ट हैं, तो ये नॉक्टुइडी फैमिली से बिलोंग करते हैं। नॉक्टर्नल इंसेक्ट यानी कि ये रात को जो है ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, ठीक है। तो ये रात को एक्टिव रहेंगे तो ऑफकोर्स रात में होगा अंधेरा, तो जहां भी लाइट मिलेगी उसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं। तो अगर ये लाइट की तरफ अट्रैक्ट होता है, देखो अब घुमा फिरा के क्वेश्चन आ सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर आपको बता दिया they are attracted towards the light, तो सिंपल सी बात है, इसके लिए अगर आपको ये पकड़ने हैं तो इनके लिए लाइट ट्रैप का इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि लाइट की तरफ अट्रैक्ट होते हैं, है ना। तो light traps can be used in their management, इनके मैनेजमेंट में लाइट ट्रैप्स का यूज किया जा सकता है। Very very good evening Manisha.
तो कौन कौन नॉक्टुइडी फैमिली से बिलोंग करता है? तो ये है हमारे नॉक्टुइडी इंसेक्ट, क्लाइंबिंग कटवॉर्म है, रेड ग्राम पॉड बोरर है, हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा। पता नहीं ये नाम में ऐसा क्या था कि मुझे जब भी साइंटिफिक नेम नहीं लर्न होते थे जब मैं ग्रेजुएशन में थी, पर ये हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा समहाउ हर बच्चे को लर्न होता है ज़्यादातर, है ना। तो जो हमारा हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा है, अगर किसी को लर्न नहीं होगा तो आर्मी आएगी हेलीकॉप्टर में बैठ के, ठीक है, आर्मी आएगी हेलीकॉप्टर में बैठ के, हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा। और ये है आपका रेड ग्राम पोड बोरर, ठीक है। Then tobacco cat, tobacco cutworm, tobacco cutworm को हम स्पॉडिप्टेरा लिटूरा के नाम से जानते हैं। ये भी आपकी बहुत सारी क्रॉप्स में फीड करता है, पॉलीफेगस पेस्ट है, ठीक है। And fruit sucking moth of citrus, citrus पर फ्रूट सकिंग मोथ है एंड ये एडल्ट भी जो है आपके फ्रूट्स में डैमेज कर सकती है। इसे जो आपके फ्रूट का सैप होता है उस पर ये फीड करेगी और फ्रूट को जो है ड्राइड या सूखा रहने के लिए छोड़ देगी, ठीक है। तो ये सारे जो हैं हमारे नॉक्टर्नल पेस्ट हैं या नॉक्टुइडी फैमिली से बिलोंग करते हैं। इन सब के नाम आपने सुने होंगे किसी ना किसी क्रॉप में, क्योंकि ये बहुत ही पॉलीफेगस पेस्ट है और बहुत ज़्यादा अटैक जो है एग्रीकल्चर में इनका देखा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है लाइमन ट्रिडी फैमिली, लाइमन ट्रिडी फैमिली, ठीक है। सो अगेन ये भी नॉक्टर्नल मोथ होते हैं, यानी कि ये भी रात में एक्टिव होते हैं, दिन के टाइम इनको आराम करना पसंद है, है ना। इनमें सिंपल आईज जो हैं वो एब्सेंट होती हैं, सिर्फ कंपाउंड आईज प्रेजेंट है। सिंपल आईज या ओसिलाई जिनको हम बोलते हैं, ये इनमें नहीं पाई जाती हैं, ठीक है जी। Sujeet very very good evening, very very good evening. तो मोहित जो है मुझसे एक कदम आगे चल रहे हैं, मैम ने पढ़ाया इससे रिलेटेड मुझे जो भी पता है मैं सब लिखूंगा, ठीक है। तो चलो बहुत अच्छी बात है मोहित, है ना। आ, साथ साथ आपका रिवीजन भी हो जाएगा और, और बच्चों को भी इससे ज्ञान मिल जाएगा, राइट। तो ये जो हमारी लाइमन ट्रिडी फैमिली है, इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो आपको याद रखने हैं। उसमें से मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये वाला पॉइंट। ये वाला पॉइंट क्या कहता है? Large tuft on the anal hair. इसके जो एनस पार्ट होता है उस पर आपको काफ़ी सारे बालों का गुच्छा दिखाई देता है, टफ्ट ऑफ हेयर दिखाई देता है। और जब ये एग देता है, एग के टाइम पर ये उस गुच्छे को अपने से अलग करके एग की कवरिंग के लिए इस्तेमाल करता है, उसकी प्रोटेक्शन के लिए इस्तेमाल करता है। देखो हर स्पीशी जो है हमारे अर्थ पर अपना अस्तित्व जो है वो चाहती है कि मैं बचा रहूं किसी तरीके से, रिप्रोड्यूस करते रहूं और मेरा डीएनए बचा रहे, तो इसके लिए वो हर मुमकिन कोशिश करते रहते हैं। तो इसके एग्स जल्दी से प्रेडेटर्स के हाथ ना लग जाएं, टूट ना जाएं, उसके लिए जो है उनको ये कवरिंग प्रोवाइड करता है, जो कि इसके पास एक हेयर कवरिंग है which is attach to its anal part, और जब ये एग देगा तब उसको डिटैच करके एग कवरिंग में यूज करता है, यानी कि इसके एग्स जो हैं ऊपर से आपको हेयरी दिखाई देंगे, ठीक है।
Caterpillars are densely hairy, caterpillars पर बहुत सारे हेयर आपको इस पे दिखाई देते हैं, often with thick compact dorsal tuft on the certain segments, ठीक है। तो यहाँ देखो ये जो पिक्चर देख रहे हैं, red hairy caterpillar, Bihar hairy caterpillar, ये नाम आपने बहुत सुने होंगे, बहुत सारे क्रॉप्स में आते हैं, है ना। तो ये आपके कैटरपिलर्स जो होते हैं इन पे आपको बहुत सारे इस तरीके से हेयर दिखाई देते हैं इनकी बॉडी पर, तो इसलिए जो है इनके एग्स पर भी आपको हेयर दिखाई देंगे, ठीक है। <clears throat> चलिए, येलो हेरी कैटरपिलर है आपका, हेरी कैटरपिलर है, कैजुरेनिया हेरी कैटरपिलर है, ये सभी जो हैं आपके हेरी कैटरपिलर्स के एग्जाम्पल हैं which are belong to Lymantriidae family, ठीक है। लाइमेंट्रिडी फैमिली से ये बिलोंग करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्लास, नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। Next class is your, sorry family is your Sphingidae family, ठीक है। Next family is your Sphingidae family, ठीक है। कभी कभी स्लिप ऑफ टंग हो जाता है, उसके लिए I am sorry. Heavy bodied and powerful जो मोथ होती हैं वो इस फैमिली से बिलोंग करती हैं, ठीक है। जिनकी बॉडी थोड़ी हैवी होती है, बड़ी होती है, स्टाउट होती है और पावरफुल फ्लाइंग मोथ्स होती हैं, यानी कि दूर तक जनरली जो है ये उड़ सकती हैं। The proboscis is very long and usually the adult produces sounds by forcing air through the proboscis. Proboscis क्या था? जो वो उसका मैंने आपको पाइपलाइन सिस्टम दिखाया था ना, दैट इज प्रोबोस्किस, मॉडिफिकेशन है वो एक, है ना। तो ये प्रोबोस्किस में बेसिकली हवा ब्लो करता है, जैसे हम विसल करते हैं, है ना। तो जैसे आ, मुझे विसल करनी आती नहीं है, वैसे मैंने बहुत ट्राई किया था कभी कॉलेज टाइम में सीखने के लिए, बट फॉरगेटेड, है ना, जब आई नहीं तो फिर सोचना क्या है। तो जैसे हम विसल ब्लो करते हैं ऐसे ही अपने प्रोबोस्किस में जो है आ, हवा फोर्स करता है, एयर फोर्स करता है, जिससे कि आवाज़ निकलती है, विसल निकलती है, वो इसके मेल्स जो हैं वो यूज़ करते हैं। सो प्रोबेबली ये भी अपनी फीमेल को बुलाने के लिए ही इस विसल का इस्तेमाल के, आ, जो है करते होंगे। Larva uh, of most species have a conspicuous horn on the dorsal surface of the abdomen. इनके एट्थ सेगमेंट पर डोर्सल साइड में एक हॉर्न टाइप स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है और इसीलिए इन इंसेक्ट्स को हम हॉर्न वॉर्म्स कहते हैं, ठीक है। एट्थ सेगमेंट पर यानी कि लास्ट की तरफ एब्डोमेन के डोर्सल साइड यानी कि पीछे पीठ वाली साइड पर एक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है, इसीलिए इसको हॉर्न वॉर्म्स कहते हैं, ठीक है। आ, ये सब याद कैसे होगा? तो याद करने का तरीका एक ही है प्राची, या तो कहानियां बनाइए और उन कहानियों को याद रखिए, और just keep revising time to time, है ना, टाइम टू टाइम रिवाइज करते रहिए, चीज़ें फ्रेश फ्रेश आपकी आंखों के सामने आती जाएंगी और दिमाग में सेटल होती जाएंगी। देखो मैं भी भूल जाती हूँ इंटो, मैं कोई ऊपर से उतर के नहीं आई हूँ कि मुझे सारे साइंटिफिक नेम आते हैं या सारी क्लासिफिकेशन आती है। सो, मेरा क्या होता है कि एक बैच में पढ़ाया, एक बैच में कंप्लीट हुआ, तब तक दूसरे बैच का नंबर आ गया, फिर तीसरे बैच का नंबर आ गया, तो मैं उसको बेसिकली सामने से खुद ही जो है रिवाइज करती रहती हूँ, पढ़ती रहती हूँ, पढ़ाती रहती हूँ, तो ये चीज़ें याद रहती हैं। लेकिन पिछले एक साल से जैसे मैंने क्लासेस नहीं ली, मैंने नहीं एंटो इतना देखा, इतना नहीं एंटो पढ़ा, फिर वो दिमाग से निकल जाएगा, फिर उसको दोबारा फ्रेश पढ़ोगे फिर याद आएगा, हाँ ऐसा कुछ होता था, है ना। सो एंटो की सिर्फ एक ही की है कि आपको टाइम टू टाइम जो है रिवाइज इस को करते रहना पड़ेगा, तभी ये चीज़ें आपको याद होनी शुरू होंगी, ठीक है। मैं कब से वापस आई, तो मुझे जो है वापस आई तो एक महीना हो गया ऑफिस में, लेकिन यस आपकी जो क्लासेस हैं वो समझिए कि फ्राइडे से शुरू हुई हैं। फ्राइडे सैटरडे क्लास लगी थी, संडे छुट्टी थी और मंडे से हमने उसको रिजॉइन किया, राइट। एक सब्जेक्ट पढ़ो दूसरा गायब <laughs> तो कोई बात नहीं, रिविजन्स इज मस्ट. सब लोगों को ना पता है, ऐसा लगता है यहाँ भी जैसे और सब्जेक्ट्स के बहुत सारे टीचर्स हैं, एग्रीकल्चर वो एग्रीकल्चर को एज अ वन सब्जेक्ट देखते हैं, but agriculture is not one subject, agriculture has its own wide wide subject, है ना। तो ऑफ कोर्स ऐसा तो होगा ही, एक को गिराओगे दूसरा उठेगा, दूसरे को उठाओगे तीसरा गिरेगा, लेकिन धीरे धीरे टाइमली स्लोली सबको रिवाइज करते हुए चलोगे और कंसिस्टेंसी मेंटेन करके चलोगे ना तो याद रह जाएगा, ठीक है। चलिए, so these are the two members from this Sphingidae family. Uh, one is your gingelly moth और one is your sweet potato moth, है ना। दोनों ही जो आपकी मोथ हैं स्टाउट बॉडीड मोथ हैं, यानी कि बड़ी इनकी जो है बॉडी होती है, हैवी फ्लाइट ये ले सकते हैं। और ये दोनों ही मोथ्स जो हैं ऑफकोर्स ये स्वीट पोटैटो में आएगी एंड जिंजली मोथ जो है आपको एक दो क्रॉप्स में देखने को मिलती है, बट रेयरली देखने को मिलती है, इतना हैवीली आप इसको नहीं देखते या नहीं पढ़ते हैं, बट येस एग्रीकल्चरल क्रॉप में इसका जो अटैक है वो होता है, ठीक है। Next coming to your Pyralidae family. तो नॉक्टोइडी के बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट फैमिली है वो है पायरिलिडी फैमिली। आप जब एग्रीकल्चर के आ, हम इंसेक्ट्स क्रॉप को पढ़ेंगे तब फिर हम इनका ऑर्डर और फैमिली पढ़ेंगे, ऐसा नहीं है कि तब नहीं पढ़ेंगे, तब आपको जो है रियलाइज होगा कि बहुत सारे इंसेक्ट हैं जो पायरिलिडी फैमिली और नॉक्टोइडी फैमिली से बिलोंग करते हैं। तो पायरिलिडी फैमिली भी जो है बहुत इंपॉर्टेंट फैमिली है from agricultural point of view. चलिए, thank you so much Ashish for all your appreciations. ठीक है, जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग अभी जो है आप प्रतिभा मैम के साथ पढ़ सकते हैं एट सिक्स पी एम, और जब मैम वहाँ पर कंप्लीट करा लेंगी तो फिर हम यहाँ पर जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग को कंप्लीट करेंगे, ताकि कोई भी जो उसका पहलू है वो हमसे नहीं छूटे। और ये सब्जेक्ट जो है बच्चों को ज़्यादा डिफिकल्ट भी लगते हैं, तो entomology और pathology, genetics and plant breeding जो आपके साइकिल में चलते रहेंगे, आपको हमेशा इनकी क्लासेस मिलेंगी, ठीक है।
चलिए पायरेलिडी फैमिली के बारे में बात कर रहे थे। सो लेबियल पाल्पी जो है इसका वेल डेवलप्ड होता है and projected forward appearing like a snout, ठीक है। तो आप ये जो नीचे मोथ देख रहे हैं, है ना, इसका जो आगे का हिस्सा है, this is your labial palpi, और ये आगे चोंच की तरह या स्नाउट की तरह खड़ा हुआ होता है। This is the snout, इसीलिए इसको स्नाउट मोथ भी कहते हैं। और ये आपको पायरेलिडी फैमिली में ही जो है ये कैरेक्टरिस्टिक्स देखने को मिलता है, ठीक है। Then next हम करते हैं यहाँ पर examples of your Pyralidae family. So first is paddy stem borer, ये भी आप लोगों ने सबने नाम सुना होगा, paddy stem borer, Syriophaga incertulas, ठीक है। तो पैडी स्टेम बोरर स्टेम में जो है ये बोर करता है हेड से, ऊपर से, ऊपर से आता है और फिर पैडी के स्टेम में बोर करता है। तो ऊपर क्या है, हेड है, यानी कि सर है, तो सर को बोलते हैं सिरकोफागा। पहले सिर को खाया है ना, फागा मीन्स फाइगोसिस खाना, सिर को खाया तो सिरकोफागा इंसर्टुलस, और वहां से इंसर्ट कर गया स्टेम के अंदर, ठीक है। तो सिरकोफागा इंसर्टुलस इस पैडी स्टेम बोरर का नाम है, ठीक है। जुआर स्टेम बोरर है जिसको काइलो काइलोपार्टेलिस बोलते हैं, और ब्रिंजल और ब्रिंजल शूट बोरर और फ्रूट बोरर एक ही है, that is your ल्यूसिनॉइड्स ऑर्बोनेलिस, ठीक है। तो ऑर्बोनेलिस में आपको थोड़ा सा फीलिंग आएगा या ना ओबेसिटी वाला या गोल गोल राउंड वाली फीलिंग आएगी। एंड ब्रिंजल फ्रूट भी ऐसे ही होते हैं, गोल गोल राउंड राउंड ओबेसिटी वाले फ्रूट होते हैं। तो ये ब्रिंजल का जो है फ्रूट बोरर है ल्यूसिनॉइड्स ऑर्बोनेलिस, ठीक है। तो ये इनके साइंटिफिक नेम भी जो है आपको इम्पॉर्टेंट, सबके याद नहीं होंगे, लेकिन जो भी इम्पॉर्टेंट इंसेक्ट हैं, पॉलीफेगस इंसेक्ट हैं या ज़्यादातर क्रॉप्स में आप उनका नाम देखते रहते हैं कॉमनली, उन सभी इंसेक्ट्स के common common name side by by side scientific name जो है एक पेज पर लिखिएगा और उस पेज को अपने पास रख लो, और जब भी आपका कोई एग्जाम है लास्ट के दिन उस पेज को हमेशा पढ़ के जाना, बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार आपसे जो है साइंटिफिक नेम देकर के क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, you may be knowing the answer of that question, but आपको साइंटिफिक नेम याद नहीं है तो आपको यही नहीं पता होगा कि ये किस इंसेक्ट के बारे में बात हो रही है, है ना। तो जो भी आपके कॉमन इंसेक्ट्स हैं उनके साइंटिफिक नेम एक पेज पर लिखिए और उसे अपने पास रखिए और हमेशा उसको रिवाइज कीजिए एग्जाम से पहले। ये ट्रिक आपको बहुत काम आएगी साइंटिफिक नेम्स के लिए, ठीक है। हाँ, सैटरडे को रिविजन होगा भाई, पूरा रिविजन होगा सैटरडे को, ठीक है।
बिल्कुल डी ट्रिपल एस बी वाले भी जो है क्लास अटेंड कर सकते हैं। जहां पर भी आपका entomology आ रहा है as a part of your agriculture syllabus, वहां पर ये पूरी क्लासेस जो है आपकी इंपॉर्टेंट रहेंगी। Yes, for like higher level examination जैसे कि A S R B NET है या I C A R J R F plant protection है, है ना, तो ये वाली चीज़ें जो हैं ये दो एग्जाम्स इसमें कवर नहीं हो पाएंगे। इनसे हेल्प ज़रूर मिलेगी लेकिन फुल्ली कवर नहीं हो पाएंगे, ठीक है। बाकी सभी एग्जाम्स वाले इन क्लासेस को अटेंड कर सकते हैं। So the next is Galachidae family. Galachidae family से आपका पिंक बॉल वॉर्म बिलोंग करता है, वही कॉटन वाला पिंक बॉल वॉर्म, जिसका वॉर्म जो है वो पिंक कलर का होता है, इसलिए हमने इसका नाम पिंक बॉल वॉर्म रख दिया है, ठीक है। इनमें भी जो लेबियल पाल्पी है वो लॉन्ग और कर्व्ड होता है और टर्मिनल सेगमेंट्स पर पॉइंटेड होता है, ठीक है। तो आगे का जो पाल्पी है वो लॉन्ग और कर्व्ड है सामने से, तो ये गैलिचिडी फैमिली का एक कह लीजिए कैरेक्टरिस्टिक है। इसमें आपका कॉटन बॉल वॉर्म यानी कि पेक्टिनोफेरा गोसिपेला, ठीक है। तो कॉटन बॉल वॉर्म जो है पिंक कलर जो एसोसिएट किया जाता है गर्ल्स से, है ना, और गर्ल्स करती हैं गॉसिप, तो इसके नाम में आता है गोसिपेला, ठीक है। तो पिंक बॉल वॉर्म को हम पैक्टिनोफोरा गोसिपेला बोलते हैं। वहीं ग्राउंडनट लीफ माइनर है, ये भी आपका जो है गैलिचिडी फैमिली से बिलोंग करता है। And these insects are again very few, मतलब इतने नॉक्टर्नल नॉक्टुडी फैमिली या फिर आपकी जो पायरेलिडी फैमिली है उतने इंसेक्ट नहीं हैं एग्रीकल्चर में जो ये डैमेज कर सके, बट जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट वाले हैं, ठीक है। So this is your Galachidae family. और इसी के साथ लेपिडोप्टेरा ऑर्डर में ये तीन चार फैमिली हैं जो इंपॉर्टेंट हैं। फैमिली और भी हैं जैसे बटरफ्लाइज की फैमिली है, but of course butterflies are not much harmful for our crops, वो हमारी क्रॉप्स पर हार्मफुल नहीं होती है, ठीक है। चलिए तो अब पढ़ते हैं आगे, जो भी हमने फैमिलीज पढ़ी हैं उनसे कुछ क्वेश्चंस करते हैं और अपने जो भी आ, हमने पढ़ा है उसको एक बार रिवाइज करते हैं। Which order of insect undergoes complete metamorphosis? किस कीटों के किस वर्ग में पूर्णतः काया पलट होता है? कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस किस में होगा? डिक्टियोप्टेरा में होगा, लेपिडोप्टेरा में होगा, कोलम्बुला में होगा, आर्थ्रोप्टेरा में होगा। इसी से मुझे याद आया कि मैंने आप लोगों को एक होमवर्क दिया था, भाई आप लोगों ने होमवर्क सीरियसली किया नहीं है। मैंने कहा था कि क्लास की कमेंट में आप लोग आंसर लिखिए कि थाइसेनोप्टेरा में जैसे कि थ्रिप्स आते हैं, थाइसेनोयूरा में कौन आते हैं। तो थाइसेनोयूरा से सिल्वर फिश बिलोंग करती है और ऐसा आपको करना चाहिए भाई, क्लास में कमेंट्स करो, अपने क्लास को इंटरैक्टिव बनाओ, पार्टिसिपेट करो, तभी ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें याद रहेंगी। सिर्फ यहाँ पर पढ़ के दूसरे सब्जेक्ट की क्लास अटेंड करोगे या फिर जाके सो जाओगे तो यहाँ से सब साफ हो जाएगा, ठीक है।
चलिए, which order of the insect undergoes complete metamorphosis? बिल्कुल सही, लैपिडोप्टेरा। डिक्टियोप्टेरा से कौन बिलोंग करता है? डिक्टियोप्टेरा का एग्जाम्पल बताइए जल्दी से। पीछे का भी साथ साथ रिवाइज करना उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि आगे बढ़ना इंपॉर्टेंट है। हाँ, कुछ लोगों ने बिल्कुल कल ही बता दिया था, लेकिन क्वेश्चन सारे स्टूडेंट्स के लिए था, सबने नहीं आंसर किया है ना। आंसर यहाँ पर लेपिडोप्टेरा है। डिक्टियोप्टेरा से कौन बिलोंग करता है, इसका एग्जाम्पल दीजिए जल्दी से जल्दी, है ना। ऑर्थोप्टेरा से आपके ग्रास होपर्स बिलोंग करते हैं। कॉलम्बुला जो है आपका एक इंसेक्ट है which belongs to a pterygotes, जो कि अर्थ्रोपोड्स में आते हैं, है ना, अर्थ्रोपोड्स में आते हैं, लेकिन क्लास इंसेक्टा में नहीं आते हैं कॉलम्बुला, ठीक है। बिल्कुल cockroach, cockroach belongs to Dictyoptera order, है ना। चलिए next, which family within the order of Lepidoptera is known for being largest and includes nocturnal insect? Lepidoptera order की कौन सी फैमिली है जो सबसे बड़ी है साइज में और इसमें नॉक्टर्नल इंसेक्ट पाए जाते हैं? And that is your of course Noctuidae family, है ना, नॉक्टुइडी फैमिली। चलिए next, what is the primary characteristic of the family Lymantriidae? Lymantriidae family में क्या था जो औरों से अलग था, उसकी एक पर्टिकुलर कैरेक्टरिस्टिक थी जो उसे और फैमिली से और परिवार से अलग बना रही थी। आ, वो कौन सी कैरेक्टरिस्टिक थी? Presence of long proboscis, rudimentary wings in females, bright coloured hind wings, presence of conspicuous horn on the larva. बिल्कुल B is the right answer, ठीक है। तो देखो लाइमेंट्रिडी फैमिली में हेरी कैटरपिलर जैसे आपके ऑर्गेनिजम्स आएंगे, सॉरी हेरी कैटरपिलर जैसे ऑर्गेनिजम्स आएंगे जिनके टफ्ट पर भी हेयर होता है, उनकी बॉडी पर कैटरपिलर्स पर भी हेयर होते हैं, और साथ ही साथ जब ये बड़े होते हैं तो इनकी फीमेल्स के पास रूडिमेंट्री विंग्स होते हैं और मेल्स के पास नॉर्मल टाइप ऑफ विंग्स होते हैं, ठीक है। तो जो भी आपके इंसेक्ट हैं जिसमें मेल और फीमेल के फीचर अलग-अलग हैं, जैसे कि हम हैं, है ना, अगर मेरे साइड में कोई भी मेल खड़ा होगा तो आप पहचान जाएंगे he is male and she is female, ये फीमेल है ये मेल है। जिनको आप ऐसे देखकर मॉर्फोलॉजी से पहचान पाते हैं कि मेल है या फीमेल है, उसमें हम कहते हैं कि इसमें पॉलीमॉर्फिज्म प्रेजेंट है, है ना। पॉलीमॉर्फिज्म प्रेजेंट है यानी कि दोनों मॉर्फोलॉजी मेल और फीमेल की जो है अलग-अलग है और वो आप देखकर पहचान पाते हैं, इसको पॉलीमॉर्फिज्म कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर आएगा B. What is a distinguished feature of the family Pyralidae? Pyralidae family में क्या डिस्टिंग्विश फीचर है? पायरेलिडी फैमिली, तो भाई पायरेलिडे फैमिली जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट फैमिली है, क्योंकि इसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है तो इसकी नाक बड़ी लंबी है। वो कहते हैं ना, क्या मेरी नाक कटवाओगे, तो जिसकी इंपॉर्टेंस नहीं होगी या कोई स्टूपिड काम करोगे तो कहते हैं कि मेरी नाक कट जाएगी, है ना। तो भाई इसका बहुत बड़ा ईगो है क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है एग्रीकल्चर में, तो इसकी नाक बहुत लंबी है, यानी कि इनके पास स्टाउट प्रेजेंट होता है, which is a modification of proboscis again, है ना। तो इनके पास क्या होता है, presence of long pointed labial palpi resembling as a stout snout, snout की तरह दिखती है, ठीक है। So option B will be the right answer. Which moth species known for uh, robbing honey from the honeycomb? कौन सी मोथ स्पीशी है जो हनी कॉम से हनी चुराती है? हनी बनाती कौन है? बीज बनाती है, और ये जाकर उनका हनी चुराती है, बिल्कुल जैसे कि लॉर्ड कृष्णा मक्खन चुराते थे, है ना। पर ये हमारे लिए तो नुकसानदेह है ना बेटा। ऐसा कोई इंसेक्ट नहीं होता जिसके पास एब्डोमेन नहीं होता, सबके पास एब्डोमेन होता है। Yes, so it is Acarinosia sphinx जो है आपकी एक ऐसी मोथ है, बिल्कुल Palak, A is the right answer, जो कि हनी कॉम से हनी चुराती है, ठीक है। चलो एक आधे क्वेश्चन ऐसे भी आ जाएंगे भाई जो मैंने पढ़ाया नहीं है, आपको भी तो देखना है मुझे, है ना। सारे बिल्कुल पढ़ाए हुए ही रिवाइज थोड़ी ना करवाऊंगी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, what is a characteristic feature of the family Sphingidae? Sphingidae family में क्या कैरेक्टरिस्टिक आपको देखने को मिलता है? तो मुझे लग रहा है कि बच्चों का जोश जो है कम हो गया, बस entomology मैडम दो चार दिन पढ़ ली इतनी समझ आती है और पल्ले पढ़नी नहीं है, छोड़ दो, है ना, क्लास लेना ही छोड़ दो। देखो ऐसे गिव अप करते रहोगे तो यार कभी नहीं सीख पाओगे। रिवीजन भी करना है, क्लास में भी आना है, क्वेश्चन भी प्रैक्टिस करने हैं, तभी entomology आएगी, ऐसे तो नहीं आएगी, है ना। पर चलो क्लासिफिकेशन को हम यहीं पर स्टॉप करेंगे, क्योंकि फिर ना आप लोग बोर भी हो जाते हो बहुत जल्दी, और क्लासिफिकेशन इससे ज़्यादा मुझे लग रहा है याद भी नहीं हो पाएगा। तो अगले क्लास में हम कुछ और करेंगे जो कि इंटरेस्टिंग होगा, जिसमें मज़ा आएगा, जो याद करना आसान रहेगा, ठीक है। तो थोड़ा अगली क्लास को और इंटरेस्टिंग बनाएंगे, बिल्कुल बिल्कुल। तो यहाँ पर हमारा आंसर आ जाएगा आपका लार्वे विद अ लॉन्ग, नहीं, presence of a tuft hair on the anal in the adult females. Sphingidae family में थोड़ी हो रहा था ये, ये तो लाइमेंट्रीडी में हो रहा था, है ना।
हाँ, तो A will be the right answer, larvae with the long proboscis. ठीक है, चलो next, Which family among the Lepidoptera order is associated with the production of natural silk? Lepidoptera family में कौन सी फैमिली, लेपिडोप्टेरा ऑर्डर में कौन सी फैमिली है जो नेचुरल सिल्क बना सकती है? सिल्क है ना, मोगा सिल्क आप पढ़ते होंगे सुधांशु सर के साथ। और ये आपका क्या है, आ, हाँ बिल्कुल बॉम्बे सिटी है ना। तो बॉम्बिक्स मोराई आपके इंसेक्ट का नाम है, बॉम्बिक्स मोराई, और उसकी फैमिली जो है बॉम्बे सिटी फैमिली है। And this family can produce silk, ये फैमिली जो है आपका सिल्क प्रोड्यूस कर सकती है। तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा B. Which moth species is known as the sweet potato moth? किस स्पीशी को हम जो है sweet potato sorry sweet potato sphinx कहते हैं? हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा या फिर हॉर्स कॉन्वोल्यूलाई या फिर आर्केनोशिया स्टाइकिस या फिर सेलिस रेक्यूरिस। नाम बड़े कठिन है, है ना, प्रोनाउंस करने तो और कठिन हो जाते हैं, बट क्योंकि हमारे मल्टीपल चॉइसेस क्वेश्चन आते हैं ज़्यादातर, तो आपको कंप्लीटली याद नहीं रखना है, आप उसका कुछ पार्ट भी याद रखेंगे तो ईजिली क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाएंगे। ठीक है, सो ऑफ कोर्स हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा को तो आप सब लोग जानते हैं, ये तो है नहीं, है ना, ये हमारे क्वेश्चन में आ चुका है। बच्चे हमारे पास दो ऑप्शन, चलो अब यहाँ पर तुक्का लगाना शुरू करो। So B is the right answer. तो आपकी जो स्वीट पोटैटो स्फिंक्स है इसको हम हर्स कॉन्वोल्यूलाई कहते हैं, ठीक है, which is a very difficult name. कैसे याद रख सकते हैं भाई, एक आधी ट्रिक तुम भी बनाए करो मेरे साथ, वरना सारी कहानियां मैं ही बनाती रह जाऊंगी, है ना। तो कल का होमवर्क है, इसकी कहानी बना के लाना अच्छी सी। चलो, what is the primary characteristics of the family Galachidae? Galachidae family में हमें क्या देखने को मिलता है? <laughs> सार्थक लिख रहे मेरी तो टंग ही काम करना बंद कर देती है, है ना। होता है, सभी के साथ होता है, not you, हम सब इंडियंस हैं, हम सब की प्रॉब्लम है। ये दूसरी भाषा में वर्ड हैं तो हमें प्रोनाउंस करने भी नहीं आते हैं या लॉन्ग प्रोनाउंसिएशंस भी होते हैं। एक छोटा सा तो चीज़ ये है कि हम उसको जब फ्रीक्वेंटली बोलते रहते हैं तो वो हमारी ज़बान पर आ जाता है, और जब आप उसको खोलेंगे ही साल में एक बारी तो वो हमारी ज़बान पर इतने अच्छे से नहीं आ पाता है, है ना। So yes, here the answer will be D, larvae with thick compact dorsal tuft on certain segments. यही होगा।
तो देखो गैलेचिडी फैमिली में जो है आपके कर्व्ड लेबियल होते हैं, ठीक है, कर्व्ड लेबियल, ठीक है, बी। तो इनका जो आगे का लेबिया है वो आगे से कर्व्ड हो जाता है, इसको कर्व्ड लेबियल की हेल्प से जो है जानते हैं। डी नहीं होगा, ऐसे ही मजाक कर रही थी मैं, B will be the right answer, ठीक है। Which insect from Galachidae family includes moth species responsible for attacking cotton plants? Galachidae family से कौन सा इंसेक्ट है जो कॉटन प्लांट्स पर अटैक करता है? कौन सा प्लांट है? पिंक, सॉरी इंसेक्ट है, पिंक बॉलवॉर्म है, स्पॉटेड बॉलवॉर्म है, या फिर टबैको कैटरपिलर है, या फिर कटवॉर्म है? क्या होगा आंसर? तो गैलिचिडी फैमिली से कौन बिलोंग करता है? Pink bollworm. जैसे कि मैंने कहा था कि pink, pink is associated with girls और गर्ल्स जो है गॉसिप करती हैं, तो इसके नाम में गॉसिपेला आता है। और साथ ही साथ गर्ल्स गालियां देते हुए बिल्कुल अच्छी नहीं लगती हैं। Just a trick to remember, है ना, कहीं सोचो मैम तो जो है जेंडर इक्वालिटी नहीं कर रही है, just a trick to remember, girls गालियां देते हुए अच्छी नहीं लगती, तो पिंक बॉलवॉर्म जो है वो गैलीचिडी फैमिली से बिलोंग करता है, गैली से गाली याद रख सकते हो, ठीक है। This way you will be able to remember its family also and its scientific name also, ठीक है। चलो, so A will be the right answer, pink bollworm. और बस यहीं पर अपनी क्लास जो है समाप्त करते हैं। Which in sorry these are your batches, है ना, ये आपके बैच हैं। और अगर आपको किसी भी बैच में एनरोल करना है, because there is eighty percent off right now, तो अगर आप सोच रहे थे, प्लान कर रहे थे यार किसी ना किसी बैच में तो एनरोल करना है, एक कंसिस्टेंसी बनेगी, नोट्स भी मिलेंगे, एक पर्टिकुलर टाइम पर आप रोज़ क्लास लेंगे, तो एक पर्टिकुलर हैबिट आपकी जो है बनी रहती है और कंसिस्टेंसी जो है बहुत इंपॉर्टेंट होती है आपकी हैबिट में किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए। So if you are planning, plan कर ही रहे थे तो अभी सही मौका है क्योंकि एटी परसेंट ऑफ है। एंड uh, हम तो हमेशा आपके लिए अवेलेबल हैं ही from nine A M to nine P M. आपके सारे टीचर्स की पर्टिकुलर क्लासेस होती हैं जिनमें आप अटेंड कर सकते हैं, एम सी क्यूज़ पढ़ सकते हैं और हमारे साथ यहाँ मिलके गप्पे भी मार सकते हैं, ठीक है। कैसे किसी भी बैच में एनरोल करना है तो आपको इसके लिए जो है एप्लीकेशन में जाना है, डाउनलोड करना है इस एप्लीकेशन को। सबसे पहले जाकर के लॉगिन करना है, लॉगिन करके गवर्नमेंट एग्जाम्स को चुनना है और गवर्नमेंट एग्जाम्स के अंदर एग्रीकल्चर को चुनना है, जो कि यहाँ पर आता है अड्डा 24/7, ठीक है। अब ऑल कोर्सेज में जाइए, एग्रीकल्चर को चुनेंगे, एग्रीकल्चर से रिलेटेड सारे ऑप्शंस आपके सामने खुल जाएंगे। जिस भी चीज़ में आपको एनरोल करना है उसको क्लिक कीजिएगा। जैसे कि मैं यहाँ पर एग्रीकल्चर महापैक को कर रही हूँ, जिस पर अब डबल वैलिडिटी एंड 80% ऑफ भी है। बाय now पर क्लिक करना है, यहाँ पर कोड लगाइए Y four four eight A और अप्लाई कर दीजिए। तो जैसे ही आपने Y four four eight A apply किया, आपका 80% डिस्काउंट जो एक्टिवेट हो गया, जो कि एप्लीकेशन पर 81% का हो जाएगा। तो ये जो आपका पूरा बैच है बासठ सौ समथिंग का होगा, जिसमें दो साल के लिए आपको लाइव क्लासेस, टेस्ट सीरीज और ई बुक सब कुछ इंक्लूडेड इसमें मिलता है, ठीक है। तो thank you so much guys. And थोड़ा सा आज आप जो है मुझे लग रहा है बोर हो गए हैं क्लासिफिकेशन से, सो हम अभी क्लासिफिकेशन को यहीं पर स्टॉप करके अगले क्लास में आपके बेबीज और उनके नेम्स पढ़ेंगे, ठीक है। Okay guys, good bye, take care, अपना ध्यान रखिएगा and keep revising ento, keep reading ento, और एंटो से डरने की ज़रूरत नहीं है। I am there with you, साथ मिलके हम जो है इसको लर्न करेंगे, ठीक है। चलिए, अम, चलो, thank you so much everyone and take care.